हासी से बीजेपी प्रत्यासी विनोध भ्याना को समर्थन का दोर लगाता रफ्तार पकड़ रहा है खरड़ चुंगी पर नगरपरशद चेर्मेन परतिनिती विनोध सैनी रिंकु सैनी वे कई अन्य पार्षदों ने एक जन्सवा का आयोजन कर विनोध भ्याना को लड़ों से तोला रिंकु सैनी ने लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि विनोध भेना का नई सरकार में मंत्री बनना तै है उनके मंत्री बनने के बाद शहर में विकास और अधिक रफ्तार पकड़ेगा इस दोरान बीजेपी निता नमीन ठाकुर ने मंच का संचालन करते हुए कहा कि विनोध भेना की जीत के साथ हासी की सरकार में सीधी तोर पर हिस्सेदारी हो सकेगी जनसवा को राजपालियादव, बीजेपी मंदल परधान, परवीन बंसल वे कई अन्य निताओं ने भी संबोधित किया बीजेपी परत्यासी विनोध भेना ने अपने भाषन में कहा कि प्रधान मंत्री नरिंधर मोधी वे मनोडलाल खटर के सरकार ने देश को जो नेतरतो प्रधान किया है उसके बारे में कभी किसी ने सोचा तक नहीं था भ्याना ने कहा कि अगर हासी के लोग सरकार में सीधी तोर पर हिस्सेदारी चाहते हैं तो उन्हें रिकार्ड तोड जीत के मारजन के साथ विधान सबा में भेजें ताकि वे पूरी ताकत से हासी हलके का विकास करवा सकें इसके लावा हासी में अन्य जगहों पर भी भ्याना के जलपान कारिकरमों की इन दिनों होड लगी हुई है विबिन पार्सद अपने वाडों में उनकी जनसबा करवा रहे हैं और समर्थन का बरोसा दे रहे हैं अज़ बच्चा बच्चा से विकार कर रहा है कि आने वारी सरकार भाजपा की सरकार है अगर हम चाहते हैं कि हमारे इजाके में विकास और ज़्यदा बेग गती पकड़े तो निश्टित रूप से हमें भाजपी जन्ता पार्टी के कैंडिडेट को जिदाना होगा और भाजपी जन्ता पार्टी का कैंडिडेट आपके अपने बीच का कैंडिडेट है आपका जाना पर जाना है आपने जाच्चा है आपने परखा है आपसे कोई दूर नहीं दिन रात आपके फिक में रहने वड़ा क्यानिडेट है इस तरह से मैं कह रहा था 2009 से 2014 तक हमने आपके 21 इलाके की सेवा की अब भाग के जन्ता पार्टी ने आपके बीच में एक मोका दिया है इसलिए मेरा आपसे निवेदन है कि 21 तारिक को सुवा उठकर नहा धोकर भगवान का नाम ले करके पोलिंग बूत पर जाना और वहां कमल के फूल के निशान का प्रवाई को चुनाओं में जिताना और निश्चित तोर से हर्याना परदेश में पूरे हर्याना परदेश में कमद खिलेगा और इस परदेश की बागड़ एक बार फिर श्री मनौरल खत्रजी के हाथ में होगी और हमारे हांसी का अभूत पुलों विकास होगा यही बात आपके बीच में कहने आया था आज हमारे सभी पार्शनों ने हमारे भाई रिंकू ने विनोज ने भूरी दाकत लगा के आप सब को परार्शना करके आपको एक यहां कठा किया और एक बहुत शांदार काम्यार मीटिंग यहां करवाई इसके लिए मैं इनका बहुत झाल